नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका अपने चैनल में। आज हम आपको ये वाली bunai बनाना बताएंगे। ये मैंने फिंगरलेस gloves बनाए हुए हैं और यही bunai मैंने इस कैप में डाली हुई है। ये बच्चे के लिए एक सहरा टोपी इसको बनाया है मैंने। ये देखिए बहुत ही सुंदर बुनाई आती है और ठीक रहती है। इसका जो बेस रहता है बहुत ही मोटा रहता है। ये जो ऊपर जो हमने ये बनाया है सिंपल सीधी सिलाई से बनाया है, ये थोड़ा सा पतला रहता है और यही bunai मैंने ये देखिए यहाँ पे डाला है bunai, ये मोटा रहता है तो गर्माते भी बहुत है और ये डिजाइन अच्छी लगती है। इस तरह से चैन बनती जाती है ऊपर, ये देखिए स्लाइटिंग लाइन की तरह ये चैन बनती जाती है, बहुत ही सुंदर bunai लगती है। इसको आप किसी भी sweater में इसको डालिए, बहुत ही आसान है, इतनी स्पीड से बनती जाती है ये bunai. आप बनाएंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा बनाने में, बोरिंग नहीं लगता है। और ये मैंने इस तरह से काफ़ी चीज़ों में bunai डाली हुई है। आज हम इसी को बनाना हम बताते हैं आपको। ये मैंने कुछ फंदे ले लिए हैं और इसमें दो सिलाई उल्टा उल्टा बना लिया है इसमें। अब हम इसमें हम बुनाई डालेंगे, बिल्कुल शुरू से बुनाई डाल रहे हैं। और ये मैं कान्हा जी के लिए नीचे की पजामी बनाने के लिए बुनाई डाल रही हूँ। आगे इसका वीडियो मैं आपको डालूँगी। मैंने राधा रानी के लिए ये लहंगा बनाया है, अभी ये अधूरा है। इसमें किनारे किनारे से मुझे अभी border बनाने हैं, इसका वीडियो मैं बाद में अपलोड करूँगी। और जो मैंने कान्हा जी के लिए ऊपर की कुर्ती बनाई है, अभी मैं कान्हा जी के लिए नीचे के लिए पजामा बनाने वाली हूँ और इसका ब्लाउज़ भी बनाऊँगी। मैं यही बुनाई इस पजामा में डाल रही हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सीधा साइड है और ये उल्टा साइड है। तो पहला फंदा हम किनारे से जब भी शुरू करते हैं उसको उतार लेते हैं, जिससे कि किनारे की लाइन है एकदम स्ट्रेट आती है, सफाई से दिखाई देता है। अब हम इसके बाद पहला फंदा बिनेंगे। ये सारी bunai उल्टी उल्टी ही बिनना है, इसको अंदर साइड सिलाई रहेगी। इसको हमने इस तरह से बिना, ठीक है। दूसरा फंदा है, इसको भी बिनने के लिए हम ऐसा धागा लेंगे, लेकिन इसको बिनेंगे नहीं। धागा हमने लिया है, इसको ऐसे ही उतार लेंगे, ठीक है। इसके बाद दूसरा फंदा फिर हम बिनेंगे। फिर इसके बाद जो फंदा है इसमें भी हम इस तरह से सिलाई डालेंगे और फंदा डाला, लेकिन हम इसको बिनेंगे नहीं, ऐसे ही उतार लेंगे।
तो एक फंदा हमने बिना और एक को बिना बिने उतार लिया। चाहे आप ऐसे उतार लीजिए, फिर धागा ले लीजिए, फिर दूसरा फंदा बना लीजिए, या फिर इस तरह से धागा लेते हुए उसको उतारते जाइए और इसको बनाते जाइए। इसको धागा लपेटते हुए इसको उतारते जाइए और इसको बनाएंगे। एक हमें उतारना है और एक हमें बिनना है। जिसको उतारेंगे उसके ऊपर हम धागा लेंगे। इसी तरह से ये देखिए बहुत ही इजी है। ऐसे ही हमें पूरी सिलाई बनानी है। फिर से देखते हैं, हम धीरे धीरे बताते हैं आपको। ये हमने इस तरह से उतारा फंदा धागा लेके, दूसरा फंदा हमने इसको ये बिना, फिर हमने बिनने के बाद एक फंदा फिर हमने धागे लेके इस तरह से उतार लिया, फिर हमने इसको बिना, फिर इस तरह से लिया और धागा लिया, बिनेंगे नहीं, इसको सिलाई से ऐसे उतार लेंगे। फिर दूसरा फंदा हम सीधा बिन लेंगे, एक बिना एक उतारा। इसी तरह से हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। और पीछे साइड थोड़ा सा चेंजेस है, मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। बस याद रहे मिस्टेक नहीं हो, एक बिनना है एक उतारना। अगर आपने गलत कर दिया तो ये जो रो है इस तरह से बढ़ती हुई ये रो है बिगड़ जाएगी। इस बात को ध्यान में रखते हुए आपको करना है। ये देखिए मैंने अभी उतारा हुआ था, इसको बिनना है, फिर इसको उतारा और इसको बिना। लास्ट में बिनने वाला ही करिएगा, यदि दो आ जाएं तो भी आप बिनने वाला करिएगा। अब यहाँ से देखिए ये बैक साइड है, इसको आपको समझना है। पहला फंदा हम उतारा, ये देखिए जो हमने धागा लपेटा था इसके ऊपर आ गया, जिस फंदे से उतारा था उसके ऊपर चढ़ जाता है। ये देखिए इसी के ऊपर है, तो हम जो फंदा हमने उतारा था उसमें सिलाई लेंगे और इसको बिनना है। और जब हम इसको बिनेंगे, जो इसके ऊपर जो धागा था इस सिलाई के अंदर लाते हुए इसको ले आएंगे, इसके ऊपर आ जाएगा। फिर हमने एक फंदा जो बिना हुआ था उसको बिना, और जो नहीं बिना था इसके ऊपर धागा था उसको ऐसी अंदर से सिलाई लेंगे और इसको बिनना है। और ये जो धागा जो चढ़ा हुआ इसके ऊपर धागा हम लपेटा हुआ था इसको भी इसके अंदर लेके उतारना है, इस तरह से। इसी तरह से हम पूरी सिलाई लेंगे। ये देखिए अंदर चढ़ाते हुए एक सिंपल जो बिना था उसको बिना, और जिसके ऊपर धागा लपेटा था उसी के ऊपर लेना है। बस ध्यान रखना है आपको कि जिसके ऊपर धागा में लपेट के फंदा उतारा था उसी के ऊपर ये आना चाहिए। इस तरह से हम ये वाली भी लाइन पूरी करेंगे। सेम इसी प्रोसेस से पूरा हमें बनाना है, आगे साइड और पीछे साइड बस यही चलेगा, कहीं कुछ नहीं है। जब दो चार सिलाई बन जाएगी तभी आपको ये बढ़ती हुई चैन आपको समझ में आएगी। इसी तरह से मैं ये पूरी लाइन कंप्लीट करके फिर आपको लास्ट में इसकी डिज़ाइन दिखाती हूँ।
ये देखिए, पहली लाइन कंप्लीट हो गई है, आगे से भी और पीछे से भी। दो लाइन बना लिया हमने। अब हम आगे साइड आ गए हैं। तो पहला फंदा हमने उतारा और दूसरा हम बिनेंगे। ये देख लीजिए, बिनने वाला ही है। अब यहाँ से आप देखिए, ये दो फंदे एक साथ आ गए ना इसके साथ, तो ये बढ़ने नहीं चाहिए, तो इसको हम इसी के साथ हम बना लेंगे। ये दो फंदे इसी के साथ हैं तो हम ये एक साथ इसको बना लेंगे। ठीक है, अब ये फंदा हमने धागा लिया, उतारा, जो एक के ऊपर एक चढ़ जाता है उसे हम दो का एक करेंगे ताकि फंदे बढ़े नहीं, वरना हर फंदे में एक एक फंदा बढ़ता जाएगा। तो हमने इसको धागा लेके उतारा और ये दो फंदे एक साथ दिख रहे हैं, धागा हमने एक के ऊपर एक चढ़ाया था उसी को एक साथ बन, बना देना है। ये सिंगल है, इसको उतारेंगे और ये दो का एक जो है कर देंगे हम। ये देखिए इस तरह से, ताकि फंदे बढ़े नहीं, वरना हर बार हम धागा लपेटते हैं और फंदा उतारते हैं, इससे फंदे बढ़ जाते हैं अगर हम दो का एक नहीं करेंगे तो। ये सिंगल फंदा है, इसको धागा लेके उतारा और ये दो फंदे एक के ऊपर एक चढ़े हैं, इसको बनाया, इसको उतारा और इसको बनाया। इसको हम फंदा लेके उतारेंगे तो अगले में फंदा भी एक आगे चैन की तरफ बढ़ने वाला प्रोसेस में जाएगा और ये एक के ऊपर दो है, जो बड़ा हुआ है वो घट जाएगा, तो बराबर रहेंगे। इसी तरह से हम ये वाली लाइन कंप्लीट करेंगे। फिर हम आपको लास्ट में आके फिर आपको दिखाते हैं। दो का एक किया, फिर इसको हम बना देंगे। किनारे में कभी दो सिंगल आ जाते हैं तो आप वहाँ से लपेटने वाला स्टार्ट कर सकते हैं। वो अपनी समझ से आप करेंगे, आपको आप बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। पहला उतारा हमने, ये देखिए दो सिंगल थे तो हम इसको बिनेंगे। अब ये देखिए ये धागा आया तो ये धागा आगे रहेगा और बिनने वाला पीछे रहेगा, इसके ऊपर से हम इसको उतारेंगे। ये आ गया, ये हमने इसको बिना, ये देखिए आगे इसके ऊपर इस तरह से उतारा, एक बिना दूसरा भी बिनेंगे लेकिन धागा इसके ऊपर लेते हुए ये उतार लिया। फिर एक बिना जो धागा लपेटा हुआ था वो सिलाई के अंदर लेते हुए उतारेंगे। ये देखिए ये थोड़ी सी bunai आपको दिख रही होगी, बढ़ती हुई चैन है। जब चार या छः सिलाई बनाएंगे तब इस तरह से दिखाई देगा। इसी तरह से मैं ये पूरी लाइन कंप्लीट करके फिर लास्ट में इसकी डिजाइन आपको दिखाते हैं। यहाँ पे तीन सादा हो गए हैं। अब यहाँ पे हम एक में पहले से लपेट देंगे, वरना ये यहाँ पे किनारे में प्लेन डिजाइन आ जाएगी। इसको हम किनारे से इस तरह से धागा लेते हुए उतारेंगे, इसको सादा बिनेंगे, इसको धागा लेते हुए उतारेंगे, उसको दो का एक करेंगे, क्योंकि दो फंदे जो एक है हमें दो का एक करना है। आप इसी अनुमान से इस तरह बनाते रहिए। ये देखिए, एक उतारा और दो का एक किया। धागा लपेट के ही फंदा उतारना है, याद रखिएगा, वरना आपकी चैन नहीं आएगी, बढ़ती हुई चैन सही से नहीं दिखाई देगी। कहीं भी एक भी फंदा अगर आपका डिस्टर्ब हुआ तो चैन बीच में उसका डिज़ाइन चेंज हो जाएगा। ये देखिए, सेम उसी तरह से हम इसको बनाते जाएंगे। अब आपको इतने में समझ में आएगा कितनी प्यारी डिज़ाइन बन के आई है। इस तरह से बढ़ती हुई रो में है ये, देखिए यही डिज़ाइन है इसमें, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लगती है। यही gloves में पहने हुए हैं, सेम डिज़ाइन है। इसी तरह से हम इसको बनाते जाएंगे। आपको जिसमें ही ये पैटर्न डालना हो, sweater में, gloves में, भगवान जी के कपड़ों में, आसन में, किसी में भी आप डिज़ाइन डालिए, बहुत ही सुंदर और आसान तरीके से डिज़ाइन बन के रेडी हो जाती है। इसका बैक साइड है, देख सकते हैं आप, और ये फ्रंट साइड है। ऐसे ही और नए वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहिए। मैं आपके लिए बहुत सी डिज़ाइन डे बाय डे आपके लिए लेके आती रहूँगी। Thank you. Radhe Radhe.